हेलो फ्रेंड्स हमारे estitching channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको ब्रॉकेट के कपड़े से कुर्ती की कटिंग और सिलाई करना बताएंगे, जिसके लिए हमने कुर्ती के बराबर कपड़ा ले लिया है। और देखिए इस कुर्ती के कपड़े को हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। ये हमने चार फोल्ड में कर लिया और इसे हम आपको कुर्ती से कुर्ती रख के ही कटिंग करना बताएंगे, क्योंकि कई लोगों को बहुत दिक्कतें आती हैं। अगर आप डायरेक्ट डायरेक्ट कटिंग करना सीखना चाहती हैं तो उसका वीडियो हमने पहले से ही अपने चैनल पे अपलोड किया हुआ है। तो देखिए अपनी कुर्ती ले लीजिए, कोई भी आपकी कोई फिटिंग की कुर्ती हो, और उसी को रख के हम इसकी कटिंग कर लेंगे। हमने बहुत सारी वीडियो ऐसे भी बताई हुई हैं बिल्कुल मेजरमेंट से, मतलब जैसे ब्रेस्ट का कितना हिस्सा लेना है, कमर का कितना हिस्सा लेना है, गला कितना रखना है, हर चीज़ की हमने वीडियो बनाई हुई है। अगर आपको, लेकिन ये सबसे ईजीली, मतलब जिनको कटिंग करना कुर्ती बिल्कुल भी नहीं आता है उनके लिए तो ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपको कुछ नहीं करना है, अपनी कुर्ती को फोल्ड कर लीजिए, टू फोल्ड में, कपड़े को चार फोल्ड में बिछा लीजिए, जो आपका मेन फैब्रिक है जिसमें से आप कुर्ती कटिंग कर रहे हो, और जो आपकी मेजरमेंट की कुर्ती है उसको इसके ऊपर रख लीजिए टू फोल्ड करके। बंद वाली साइड से बंद वाली साइड मिला लीजिए और खुली वाली साइड से खुली वाली साइड मिला लीजिए। और जैसे जैसे हमारी फिटिंग आई हुई है ये हमारा होगा परफेक्ट माप, यानी कि ये हमारा फिटिंग का माप होगा, और जो मार्जिन होगा उसे हम अलग से लेंगे। तो इसी तरीके से बहुत इजी है। यहाँ से नीचे अब एक सीधा मार्क कर लीजिए, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है आपको उसी तरीके से करना है। और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और हम सभी से एक रिक्वेस्ट और करना चाहते हैं, आप लोग वीडियो तो देख लेते हो लेकिन लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ जल्दी जल्दी इसे पहले लाइक कर दिया करो, फिर उसके बाद वीडियो देखा करो, क्योंकि फिर बाद में आप भूल जाते हो। और हमें कमेंट भी करके बताया करो, क्योंकि इससे हमें पता लगता है कि हमारी वीडियो कैसी बनी है। तो हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताया करो। और हमारी estitching डॉट कॉम के नाम से वेबसाइट भी है, जिसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। हमारी वेबसाइट से कोई भी चीज़ खरीद सकते हो, कपड़ा, सलवार, गाउन। तो देखिए जैसे आर्म होल था ऐसे ही हमने मार्क कर लिया है, आप देख सकते हैं सेम तरीके से। अब क्या करना है, देखिए गला हमें इसी के बराबर रखना है या फिर बुकरम पे बनाना है, या फिर मतलब जैसे आपको ठीक लगे, लेकिन हम इसको अपने अस्तर पे बनाएंगे, अस्तर पे कटिंग। तो सेम तरीके से हमने इसकी कटिंग कर ली है, आप देख सकते हैं। और यहाँ से टू इंच का हमने मार्जिन ले लिया है, ये देखिए टू इंच का हमने मार्जिन लेके, और यहाँ से भी नीचे से भी हम जो हमारी स्लिट फोल्ड होंगी उनके लिए भी हमने दो इंच का ही मार्जिन ले लिया है। और इस तरीके से देखिए कितनी परफेक्ट हमारी कुर्ती से कुर्ती की कटिंग हुई है। आर्म होल में कुछ नहीं करना क्योंकि हमने ऑलरेडी गोलाई दे ली है इसमें। और अब इसकी जैसे जैसे ड्राफ्टिंग की है, और ये मेरी ब्रॉकेट की कुर्ती अस्तर वाली है, तो सेम कटिंग कर लेते हैं। फिर उसके बाद इसके अस्तर की कटिंग कर देते हैं और गला जो होगा उसको हम अपने अस्तर पे बनाएंगे। तो यहाँ से हम आर्म होल की कटिंग करेंगे। अब यहाँ से इस तरीके से। जिनको बिल्कुल भी सिलाई करना नहीं आता है वो उनको कुछ भी नहीं करना है, उनको सिर्फ अपनी कोई फिटिंग की कुर्ती उठानी है और जो आपका मेन कपड़ा है उस पर रखनी है और कटिंग कर लेनी है। जैसे मैंने मार्जिन लिया है, ये मार्जिन आपको ज़रूर लेना है क्योंकि वो हमारा कुर्ती का जो हमारा परफेक्ट माप था वो था। अब देखिए इस तरीके से हमने रख ली है। हम आपको फिटिंग का भी आइडिया देंगे कि फिटिंग कैसे करनी है। फिर से अपनी कुर्ती उठाइए और कुर्ती को खोल लीजिए और जो मेन कपड़ा है उसको भी खोल लीजिए और इस तरीके से रख के जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको साइडों में कर दीजिए बिल्कुल बराबर। मतलब जितना कपड़ा इधर है, दो इंच इधर है तो दो इंच इधर होना चाहिए, किधर से भी कम ज़्यादा नहीं हो वरना कुर्ती टेढ़ी हो जाएगी आपकी। और फिर देखिए सेम फिटिंग का माप कर लीजिए इस तरीके से। जितनी हमारी स्लिट फोल्ड होंगी, ये कुर्ती एकदम फिट है हमारी, तो हमने इसी का मेजरमेंट किया। और वाइट कलर की कुर्ती हमने इसलिए ली है ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ सके, वरना हम प्रिंटेड कुर्ती लेते तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आता, तो इसीलिए हमने वाइट कलर की कुर्ती ली है ताकि आप लोग अच्छे से समझ सको। तो देखिए कितना ईजी है, फिटिंग का माप हो गया और जो हमारी स्लिट फोल्ड होंगे उसका हो गया। अब आपको सेम ये अपने जो अस्तर है उस पर कर लेना है। जैसे हमने इस पर यहाँ से फिटिंग, ये स्लिट नीचे से फोल्ड हो जाएंगी। अब इसके अस्तर की कटिंग कर लेते हैं हम। तो देखिए जो हमारा अस्तर है उसको पहले हमें ऐसे ही बिछाना होगा जैसे हमने कुर्ती को बिछाया था। और स्लीव्स हैं, इनका वीडियो हमने पहले ही अपलोड कर रखा है, इसका हम आपको वीडियो जल्दी ही दे देंगे। अभी मतलब हमने अपलोड नहीं किया है, सॉरी, लेकिन हमने बना लिया है तो इसका वीडियो हम आपको जल्दी ही दे देंगे। वैसे हमने एक अलग कलर में बताया हुआ है यही डिज़ाइन अलग ब्लाउज़ में, तो आपको बनाना है तो आप बना सकते हो। सेम हमने इतना ही अस्तर ले लिया है, अस्तर को भी हम चार फोल्ड में बिछा लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ से बिछाने के बाद अपनी कुर्ती रख लेंगे, सेम कटिंग कर लेंगे, जो एक्स्ट्रा कपड़ा उसको निकाल देंगे और बाकी कुछ नहीं करना आपको। तो देखिए सीजर उठाएंगे और पहले आर्म होल की कटिंग करेंगे और ये हम यहाँ से अपन जो हमारा फ्रंट आर्म होल होता है वहाँ से भी थोड़ी सी कटिंग कर लेंगे। वो इसलिए करते हैं ताकि अंडर आर्म्स की साइड कपड़ा इकट्ठा ना हो। अब ये हो गया। अब यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेते हैं। और अस्तर वैसे तो हमारा दो इंच ऊंचा लगता है, लेकिन इसमें हम बराबर ही रखेंगे क्योंकि ये कपड़ा जो नीचे से थोड़ा चुभने वाला है, तो इसलिए हम इसको पूरा ही रखेंगे। अब ये हो गई हमारी स्लिट की भी, मतलब जहाँ से हमारी बंद साइड थी वहाँ से हमने उसको ओपन कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको रखेंगे और इसको इसके ऊपर रखेंगे। सिलाई इसकी इसी तरीके से होगी। चाहे तो देखिए आप इसे इतना इतना फोल्ड कर सकती हैं, मतलब इतना फोल्ड होता है। अब देखिए हम आपको गले का भी आइडिया दे देते हैं किस तरीके से आप गला बना सकती हैं। देखिए आप इस तरीके से जो जो हमने माप लगाया था, आप इस तरीके से गला भी बना सकती हैं, या फिर क्योंकि अगर हम आपको इंच टेप से भी बताएंगे, वैसे गला मैं इसमें और तरीके का बनाऊंगी, लेकिन मैं आपको आइडिया दे रही हूँ क्योंकि जब मैं कुर्ती से ही सारे मेजरमेंट बता रही हूँ तो मुझे गले का भी बताना चाहिए, तो इसलिए गला आपको कुर्ती के बराबर रख के ऐसे कटिंग कर लेना है।
तो देखिए अब हम क्या करेंगे, अब इसमें गला कट करेंगे। तो गले, गला कट करने के लिए इसको साइड में कर देंगे, जो हमारा ब्रॉकेट वाला कपड़ा है इसको साइड में कर देंगे और जो हमारा ये अस्तर वाला कपड़ा है इसमें हम कटिंग करेंगे। तो इसमें और जो स्लीव्स हैं इनको हम आपको अच्छे से लगाना बताएंगे, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जो ये डिज़ाइनर स्लीव्स होती हैं उनको टेढ़ा लगा लेते हैं। मेरे पास काफ़ी कमेंट भी आई थी कि जो हमारी डिज़ाइनर स्लीव्स होती हैं वो तीरे वाली साइड से टेढ़ी, तो उनका बहुत ही परफेक्ट तरीका मैं आपको बताऊंगी इन्हें कैसे लगाते हैं। तो यहाँ से ढाई इंच हमने लेंथ ले ली है और यहाँ से हम सात इंच लंबाई ले रहे हैं गले की, आप अपने हिसाब से ले सकती हैं। अब इसको इस तरीके से मिला के और फिर हम इसमें इस तरीके से शेप दे देंगे, कोई भी शेप अपने हिसाब से। हम इसमें पत्ती शेप दे रहे हैं, ये देखिए यहाँ से पत्ती की शेप दी है हमने इस तरीके से। और इसकी सेम कटिंग कर लेनी है और कुछ भी नहीं करना है आपको, जैसे ड्राफ्टिंग की है। और जो बैक का गला होगा उसे हम राउंड में ही बना लेंगे, जैसे कि नॉर्मली गले बनते हैं। और इसमें बुकरम वगैरह का यूज़ करना नहीं है हमको, इसी पे हमें बनाना है इसको। तो देखिए हमने गला कटिंग कर लिया है। अब अपनी अस्तर, अपना मेन फैब्रिक ले लेंगे, अस्तर को रख लेंगे सीधी साइड को और बिल्कुल अच्छे से सिलाई लगा देंगे। पहले पिनअप कर लेते हैं इसको, तो अच्छे से पिनअप कर लिया ताकि कपड़ा इधर उधर को ना खिसके। और यहाँ से सिलाई लगा लेंगे आधा इंच के मार्जिन से, आधा इंच से थोड़ा सा कम लेना है कपड़ा आपको। और पूरे ही राउंड में इस तरीके से सिलाइयाँ लगाएंगे। ये देखिए नीचे की साइड लेके आएंगे, नीचे की साइड लाके फिर से हम इसको ऊपर वाली साइड लेके आएंगे और इसकी हम जो मेन कपड़ा है उसकी कटिंग कर देंगे। देखिए कितना इजी है गला, कोई भी गला आप बना सकती हैं। अब इसको यहाँ से कट कर लेते हैं। और कई लोगों की कमेंट आई थी कि हमें जो ये बच्चों की धोती सलवार होती हैं वो बताइए, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल पे एक बार देखिए, मैंने बहुत सारी बच्चों की ड्रेसेस बताई हुई हैं और उनकी मैंने अलग से प्लेलिस्ट बनाई हुई है जो बच्चों के कपड़े होते हैं। आप मेरी प्लेलिस्ट को देख सकती हैं, मैंने बहुत सारे डिज़ाइन बताए हुए हैं, फ्रॉक में भी, धोती सलवार में भी, डिज़ाइनर सलवार में भी। तो देखिए अब इसको हम क्या करेंगे कि इसको अच्छे से सेट करके एक सिलाई हम इसके ऊपर से लगा लेंगे ताकि ये अच्छे से फिक्स रहे। आप चाहें तो इसमें लेस लगा सकती हैं और इसमें आप पाइपिंग लगा सकती हैं, जो आपको ठीक लगे वो आप अपने हिसाब से गला बना सकती हैं। तो है ना कितने काम का वीडियो, जिन लोगों को सिलाई नहीं आती उन लोगों के लिए तो बहुत काम का वीडियो है ये। हम तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को हमारा वीडियो बहुत पसंद आएगा। अगर थोड़ा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं एक लाइक कर दिया करें, क्योंकि लाइक करना भूल जाते हो। तो देखिए गला हमारा अच्छे से तैयार हो गया है, आप देख सकती हैं हमारा गले का लुक कितना अच्छा आया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा बैक पार्ट है उसको हमने सेम कर लिया है तैयार। तो यहाँ से हमने इसकी जो मतलब कि आपको दिक्कत ना हो, अगर आप डायरेक्ट सिलाई करोगे तो आपका कपड़ा इधर उधर को जा सकता है, तो इसीलिए हमने क्या किया कि इसको हम चारों तरफ से पहले अच्छे से सिल लेते हैं। अगर आपको ऐसे सिलने में दिक्कत हो तो आप एक सुई पेचक लीजिए और उससे कच्चा कर दीजिए पूरे में, फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब दोनों का तीरा ज्वाइंट कर लेते हैं। जैसे फ्रंट का गला बनाया था सेम हमने इसका भी बना लिया है, बैक का भी। अब इनका दोनों का तीरा ज्वाइंट कर लेंगे। तीरा हमने ज्वाइंट कर लिया है। यहाँ से एक कपड़ा लगा दिया है ताकि हमारा जो ये कपड़ा है ये अच्छे से दिखे, दिखाई ना दे। अब देखिए स्लीव्स लगाने का तरीका, सेंटर में रखना है तीरे वाली साइड को। इसको जो डिज़ाइन है सेंटर में रखा हमने, यहाँ से इस तरीके से आए और इधर की साइड को इधर का लगा लिया, उधर की साइड को उधर का लगा लिया। देखो कितना इजी है डिजाइनर स्लीव्स लगाना। आप लोग खामखा परेशान हो जाते हो कि डिजाइनर स्लीव्स लगाने में हमको दिक्कत आती है, तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। आप हमारी वीडियो को लास्ट तक बने रहिए और देखते रहिए किस तरीके से लगाते हैं। अब क्या करना है, दूसरी साइड को हाफ बांट लीजिए, मतलब हाफ हाफ में बट गए, लेकिन बिल्कुल तीरे को और अपनी इस डिज़ाइन को मिला के रखिए। और देखिए बाजू एकदम हमारी फिट आई है, मतलब कहीं से भी छोटी या बड़ी नहीं है, एकदम परफेक्ट तरीके से हमारी ये लग के आई है। तो आप लोगों को बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर कहीं पे कोई भी दिक्कत आती है तो हमें कमेंट करके बताइए, हम आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ज़रूर निकालेंगे और आपका रिप्लाई भी देंगे। तो देखिए यहाँ से हमने पूरी लगा ली है। अब क्या करेंगे, अब इसमें लगा लेते हैं फिटिंग की सिलाई। दूसरी स्लीव्स को भी हमें सेम ही लगा लेना है, जैसे हमने आपको इस स्लीव्स को लगा के बताया था। अब देखिए यहाँ से भी नीचे की साइड लेके आएंगे इसको और यहाँ से पूरे में ही लगा के इसको रेडी कर लेंगे। और फिटिंग का जो हमने निशान अपनी ब्रॉकेट के कपड़े पे लगाया था वही हमने इसके ऊपर भी चौक से छाप लिया था, मतलब कि इसको रख के। और यहाँ से अब सिलाई को ऊपर की साइड घुमाएंगे या इसको बिल्कुल लॉक कर देंगे ताकि हमारा ये कपड़ा निकले ना। तो देखिए यहाँ से अच्छे से कर दिया है हमने। अब हमारी ये स्लिट भी हो गई है फोल्ड। अब हम क्या करेंगे, इनको फिटिंग हो गई है तो स्लिट को फोल्ड कर लेते हैं, जैसे नॉर्मल कुर्ती की स्लिट को फोल्ड करते हैं। यहाँ से इस तरीके से लाना है ऊपर की साइड को, ऊपर की साइड को ला के और यहाँ से इसको अच्छे से शेप दे देनी है। हमने अलग से भी एक वीडियो अपलोड किया हुआ है जिसमें स्लिट फोल्ड करते हैं, आप हमारी वो वाली वीडियो भी ज़रूर देखें। तो देखिए हमने नाप के इससे दूसरी साइड की स्लिट को फोल्ड कर देना है। ये देखिए कितने अच्छे से हो रहा है ये। और ये ब्रॉकेट की कुर्ती है और आपको अगर कॉटन की कुर्ती बनाना सीखना है, डिजाइनर कुर्ती बनाना सीखना है, अम्ब्रेला कुर्ती बनाना सीखना है, जो भी आपको कुछ भी सीखना है वो हमारे चैनल पे सारी वीडियो अपलोड हैं। प्लीज़ आप एक बार हमारे चैनल पे ज़रूर जाइएगा और देखिएगा। अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए यहाँ से हमें अब इस साइड को घुमा देना। अब जैसे यहाँ से कर रहे हैं ऐसे हमको सेम दूसरी साइड से अपनी स्लिट फोल्ड कर देनी है। और बॉटम को हम इस कपड़े को फोल्ड नहीं करेंगे, बॉटम में हम अलग से अस्तर वाला कपड़ा लगा के ही फोल्ड करेंगे। अब इसको यहाँ से थोड़ा सा और ला के धागे को कट कर देंगे। तो दोनों स्लिट हमने अच्छे से फोल्ड कर ली हैं। अब बचा इसका बॉटम, तो उसको भी एकदम रेडी कर लेते हैं। तो किस तरीके से एक अस्तर वाला पट्टी लेंगे जिसकी चौड़ाई हमने ली है दो इंच और उसको थोड़ा सा फोल्ड करके लगा लेंगे। अब इसको ऐसे रख के और एक सिलाई इसके ऊपर से और एक सिलाई हम इस तरीके से लगाने के बाद अब इसको फोल्ड करके फिर से इसको पूरा सेट कर देंगे। तो दोनों साइड से हमने अब जो ये कपड़ा दिख रहा है इसको भी थोड़ा सा अंडरग्राउंड कर देते हैं ताकि ये चुभे ना पहनने में, क्योंकि ब्रॉकेट का कपड़ा थोड़ा सा चुभता बहुत है। तो यहाँ से इस तरीके से अंदर के साइड सारे धागे करके और दोनों साइड से पूरे में आप चाहें तो इंटरलॉक या पीको भी करा सकती हैं इसके ऊपर, जिससे ये धागे वगैरह सब दब जाएं। और इसका फाइनल लुक भी हम आपको दिखाएंगे। अगर वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करते जाइएगा। बहुत बार कह चुकी हूँ वीडियो में, तो प्लीज़ अब तो लाइक कर ही देना एक। तो यहाँ से भी हमने पूरा अच्छे से तैयार कर लिया है। अब देखिए बनने के बाद में कुछ ऐसा लुक आया है इसका। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी कटिंग और सिलाई ज़रूर पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसका प्लाजो भी हम आपको अगली वीडियो में बता देंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।